राधे राधे, जय श्री कृष्णा। आप सभी को मेरे इस YouTube चैनल पर हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। मेरे प्यारे दोस्तों, बच्चों, आज पितृपक्ष का पांचवा दिन है और इस दिन हम अपने पितरों को तर्पण करते हैं। जो हमसे बन पाता है उनकी हम प्रार्थना करते हैं। ओम नमो भगवत भगवते वासुदेवाय का जप करते हैं और ये प्रार्थना करते हैं अपने पितरों से कि हे पूर्वज, हे मेरे माता पिता, हे मेरे सास ससुर, जो आप स्वर्ग में गए हुए हैं और अगर आप हमारे यहाँ आते हैं, हमारे द्वार पर आते हैं, तो मैं आपका तहे दिल से स्वागत करती हूँ, स्वागत करूँगी। और आप पितृदेवभ्यो नमः, मातृदेवभ्यो नमः ऐसा करके, क्योंकि कई बच्चे जिनकी नौकरियाँ नहीं लग रही हैं, जो परेशान हैं, जिनके बच्चे नहीं हो रहे हैं, जिनकी शादियाँ नहीं हो रही हैं, उनके लिए अपने अभी बहुत बढ़िया अवसर है पितृपक्ष में अपने पितरों को मनाना। मैं भी करती हूँ, मैं भी प्रतिदिन अपने पितरों के लिए तर्पण करती हूँ, पूजा पाठ उनके करती हूँ, हनुमान चालीसा का पाठ करती हूँ, ओम नमो भगवते वासुदेवाय जपती हूँ और उनका तर्पण करती हूँ। तो आप लोग भी तर्पण करें। इसी संदर्भ में एक बच्ची ने हमसे पूछा है कि मैडम, मेरा आर एच ओ negative है और मेरे हस्बैंड का आर एच O Positive है, मेरे दो बार एबॉर्शन हो चुका है और पाँच साल शादी के हो गए, मैं परेशान हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, जिनको इस तरह की परेशानी है, जिनको नौकरियां नहीं मिल रही है, ये क्या दो नंबर से रह रहे हैं, उनके लिए मैं कोई पंडित नहीं हूँ, लेकिन मैं जितना जानती हूँ, जितना समझती हूँ, जितना सुनती हूँ और जितना मानती हूँ, उस हिसाब से मैं आप लोगों को भी सुझाव देती हूँ कि अभी पितृपक्ष है और इस पितृपक्ष में आप अपने पितरों को मनाएं। आप उनसे प्रार्थना करें, हे मेरे पूर्वज, आप जहाँ कहीं भी हैं, अगर आपकी आत्मा शांत है तो मैं ऐसा प्रयत्न करती हूँ, भगवान से प्रार्थना करती हूँ कि आपके आत्मा को शांति मिले। इसके लिए दस बजे, हालांकि मेरे तो टाइम नहीं मिलता है इतना, तो मैं मॉर्निंग में ही कर पाती हूँ। और आप लोग अगर किसी के पास टाइम है तो दस ग्यारह बजे जा कर के पीपल के पेड़ के पास एक लोटा जल, उसमें थोड़ी सी दूध, थोड़ा सा काली तिल और थोड़ा सा गुड़ या चीनी डाल करके पीपल के पेड़ को सींच करके आएँ अपने पूर्वजों के नाम, अपने दादा दादी, माता पिता और जो मृतक भाई बहन है, जो जेठ जेठानी है, देवर देवरानी है, नहरा का है, ससुराल का है, ननिहाल का है, ददिहाल का है, उन सब के जिनको आप जानते हो, जिनको आप नहीं जानते हो, उनके सभी के नाम से आप जल दे करके आ जाएं दोपहर में। और शाम के समय पीपल के पेड़ के नीचे सरसों के तेल का दीपक लगा के आ जाएं, दक्षिण दिशा में दीपक का मुंह रखें, तो आप देखेंगे कि आप पितृदोष से मुक्ति पा जाएंगे। बहुत लोगों को हमें पता नहीं चलता है, पितृदोष लग जाते हैं। अब पितृदोष, पितृ क्या करते हैं? वो तो चाहते हैं कि हमारे बच्चे खूब फले फूलें। किसी का माता पिता ऐसा नहीं चाहता है कि हमारे बच्चे उन्नति ना करें, प्रगति ना करें, वो उनको नौकरी ना मिले, उनकी शादियाँ ना हो, उनके बच्चे नहीं, उनका घर गुलजार ना हो। सभी चाहते हैं। लेकिन होता क्या है, जाने अनजाने हमसे कोई त्रुटि हो जाती है, हमसे कोई भूल हो जाता है, हम नहीं समझ पाते हैं। जब हम आज की स्थितियाँ जो बनती है, अपने माता पिता की कहना नहीं मानते हैं, सास ससुर के कहना नहीं मानते हैं, तो चलो फिर हम कभी न कभी हमारी बोलचाल हो जाती है, उनसे माफ़ी मांग लेते हैं और वो हमें हमें माफ़ कर देते हैं। लेकिन जो मृतक आत्मा है, जिनकी आत्मा भटक रही है, उनकी भी आशा रहती है कि ये पंद्रह दिन जो हमारे लिए हमें भगवान ने हमें जो मुक्त किया है और हमें हमारे वंशजों से मिलने का जो मौका दिया है, इसमें हमारे वंशज हमें याद करें, हमें पानी दें, हमें तर्पण करें, हमें तृप्त करें, जिससे कि मैं पूरे साल जो आप अभी पंद्रह दिन भगवान मातृ पितृ को तर्पण करते हो, जो उनको भोग लगाते हो, उनकी जो पूजा करते हो, वही उनके लिए पर्याप्त होता है और पितृ प्रसन्न होकर के जाते हैं और वो आपका आशीर्वाद देते हैं कि आपका घर फले फूले, आपका वंशज बढ़े, सब कुछ अच्छा हो। तो मैं मैं कोई पंडित नहीं हूँ, फिर से कहती हूँ कि मेरे प्यारे बच्चों, पितृ पक्ष में अपने पितरों की सेवा पूजा करें, पितृतर्पण करें और बहुत छोटी छोटी उपाय हैं जिसको मैं भी करती हूँ, आप भी करें तो ज़्यादा अच्छा होगा। और इससे आप देखेंगे आपको शांति मिलेगी और जहाँ कहीं भी पितृदोष लगा हुआ रहेगा ख़त्म हो जाएगा। तो जिस बच्ची ने मुझे बताया था कि मैडम मेरा ओ निगेटिव है है ना, और मेरे हस्बैंड का ओ पॉजिटिव है, तो उसका तो मैं एक तो तरीका ये बता दिया कि आप पितृपक्ष में बेटा पितरों को आप प्रसन्न करें। पहली बात, आप पितृदेव के लिए ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जाप करें, या एक बार कम से कम हनुमान चालीसा जो हम सबको आता है, है ना, श्री गुरु चरण सरोज रज निज मन मुकुर सुधार, बरनो रघुबर विमल जस जो दायक फलचार, बुद्धिहीन तनु जानी के सुमिरो पवन कुमार, बल बुद्धि विद्या देहु मोहि हरऊँ कलेश विकार। तो हम हनुमान जी से प्रार्थना करेंगे, आप देखोगे आपको फल मिलेगा। और जिसके आप पहले ज़माने में क्या होता था, जब लोगों की इतनी जानकारी नहीं होती थी, एबॉर्शन दो चार पाँच छः सात आठ हो जाते थे। अब विज्ञान बहुत आगे बढ़ चुका है, तो अगर ओ निगेटिव किसी भी लेडीज को है, उसके हस्बैंड को ओ पॉजिटिव है, तो घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। पहली बात जो मैंने आपको बताया कि आप अपने आत्मा में शांति रखें, आप घबराएं नहीं, आप स्वस्थ रहें, आप अच्छा रहें। तो जब आप स्वस्थ रहेंगे, आप अच्छा रहेंगे, तो आप अच्छा काम को करेंगे, पहली बात। दूसरी बड़ी बात मैंने आपको बताया, आज हाई टेक्नोलॉजी हो गया है, विज्ञान बहुत डेवलप हो गया है, तो ये बड़ी बात नहीं रहेगी कि ओ निगेटिव है लेडीज़ का और जेंट्स का वो पॉजिटिव है, वाइफ का निगेटिव है, हस्बैंड का पॉजिटिव है, तो बच्चा नहीं होगा। हमने बताया था, अगर आपने ध्यान से सुना होगा तो मैंने बताया था, हमारी कलीग्स थी, जिनका भी ओ निगेटिव था और उनके हस्बैंड का पॉजिटिव था। फ़र्स्ट चाइल्ड तो उनका ऐसे एबॉर्शन में हो गया, फ़र्स्ट चाइल्ड तो उनका एबॉर्ट में ख़त्म हो गया, लेकिन सेकेंड टाइम में वो काफ़ी जागरूक रही और उन्होंने एक अच्छे डॉक्टर से, गायनी थी, गायनोकोलॉजिस्ट थी जयपुर से, उन्होंने ट्रीटमेंट करवाया। और मैंने पहले बताया ट्रीटमेंट के दौरान जब उन, जब उन्होंने कंसीव किया, जब उनका गर्भाधान हुआ, तब से लेकर के वो पंद्रह दिन या एक महीना जैसा डॉक्टर उनको बताया था, वैसी उन्होंने उनके कहे अनुसार डॉक्टर के देख रेख में उन्होंने उनके कहे अनुसार इंजेक्शन लेते रही, ताकि गर्भ का बच्चा के ऊपर जो निगेटिव इम्पैक्ट है कि मदर का निगेटिव है, फादर का पॉजिटिव है, मतलब आ, फादर तो महाराज हैं और जो मदर है वो भिखमंगी है, तो महाराज को भिखमंगी को अपनाने में बहुत टाइम लग रहा है, उसके लिए उन्होंने बीच का रास्ता निकाला, इंजेक्शन्स दिए, महँगी दवाइयाँ दी और मैडम के बच्चे स्वस्थ पैदा हुआ। पहली बार उन्होंने लड़की को पैदा किया और दूसरी बार उनका लड़का हुआ। तो एक बेटा भी उनको है, एक बेटी भी है और दोनों स्वस्थ हैं, सुंदर हैं और खूब अच्छे हैं, खूब इंटेलिजेंट भी हैं। इसलिए आप अपने मन से इस बात को निकाल दो कि किसी का अगर निगेटिव है वो और किसी का पॉजिटिव है, है ना, हस्बैंड का, तो उनके, उनका भविष्य क्या होगा, भविष्य अच्छा होगा। आज चिकित्सा जगत में आप जाइए, डॉक्टर से दिखाइए। और दूसरा तरीका मैंने आपको बताया कि अपने पूर्वजों की, अपने माता-पिता की, अपने सास ससुर की सेवा कीजिए, भगवान हनुमान को मनाइए, भगवान विष्णु को मनाइए। आप देखिएगा आप, आपके घर में किलकारी गूंजे, गूंजेगी, आपके आंगन में किलकारी गूंजेगी। तो अब इस चीज़ को आप ध्यान में रखना है ना, जो मैंने बताया है, जो भी सुन रहे हो मेरी बात को, और अगर आपको मेरी बात अच्छी लग रही है तो इस बात, बात पर अमल करना। तो चलिए, आज मैंने आपको ओ निगेटिव वाली जो इन बच्चों की प्रॉब्लम थी उनको मैंने सोल्व कर दिया, समस्याओं का समाधान कर दिया। मैं जहाँ तक समझती हूँ अब आपको समझ में आ गया होगा। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगती है तो प्लीज़ शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें। आपका लाइक, आपकी सब्सक्राइब और आपका जो आप मुझे कमेंट करते हो, जो जहाँ कहीं भी आप अड़ते हो, जहाँ आपको समझ में नहीं आता है, है ना, जहाँ परेशान हो जाते हो, वहाँ आपकी समस्याओं का निराकरण करने के लिए, समाधान करने के लिए मैं तत्पर रहूँगी जहाँ तक मुझे समय मिलेगा। तो फिर मिलते हैं हम अगले वीडियो में, तब तक के लिए हम प्रणाम करते हैं अपनी ओम मातृदेवभ्यो नमः, ओम पितृदेवभ्यो नमः, ओम कुलदा कुल देवता देवभ्यो नमः। इनके प्रणाम करके मैं अगला वीडियो स्टार्ट करूंगी। जय श्री राम।